Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज जिस चैप्टर का मैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन लेकर आई हूं वो हमारी क्लास 10th Hindi course A की बुक है, Kshitij भाग 2, अध्याय है 16, naubatkhane me ibadat. ये जो पाठ है ये उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के बारे में है। मशहूर शहनाई वादक हैं, हम सभी इनसे परिचित हैं। ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है क्योंकि इनकी जैसा शहनाई वादक आज तक नहीं हुआ। तो इनके बचपन से लेकर इनकी जो पसंद है, उनकी इवन जो खाने को लेकर पसंद है, उनकी पसंदीदा हीरोइन यानी कि नायिका जो है, वो सभी के बारे में इस पार्ट में हमको बताया गया कि उनके अंदर इस शहनाई के लिए रुचि कैसे जागी, वो सब कुछ इस पार्ट में हमें बताया गया है। तो चलिए इस पार्ट को पढ़ते हैं। इस पार्ट को ध्यान रखिएगा, हम पहले डिटेल एक्सप्लेनेशन करा चुके हैं तो उसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा, तो कोई भी डाउट आपको नहीं रहेगा क्योंकि ये तो रिवीजन पर्पस से है। ये इसलिए क्योंकि टेस्ट और एग्जाम्स होते रहते हैं तो उस दौरान हमें लगता है कि हम कुछ रिवाइज कर लें जल्दी से इस चैप्टर को, तो ये वीडियो आपको रिवीजन में हेल्प कर सकता है। मगर चैप्टर को अगर आपको डिटेलिंग में समझना है तो पहले अपलोडेड वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि हम वो करा चुके हैं और साथ ही ncert सॉल्यूशंस भी आपको करा चुके हैं। तो चलिए फटाफट रिवाइज करते हैं इस चैप्टर को। अमीरुद्दीन उर्फ बिस्मिल्लाह खां का जन्म बिहार के डुमराव के एक संगीत प्रेमी परिवार में हुआ था। याद रखिए कहाँ हुआ था, कौन से जगह हुआ था, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इनके बड़े भाई का नाम शमसुद्दीन था जो उम्र में इनसे 3 साल बड़े थे। इनके परदादा उस्ताद सलार हुसैन खां डुमराव के निवासी थे। इनके पिता का नाम पैगंबर बख्श खां तथा मां मिट्ठुन थी। 5-6 वर्ष होने पर वे डुमराव छोड़कर अपने ननिहाल काशी आ गए। तो मतलब जन्म डुमराव में हुआ, मगर जब ये 5-6 वर्ष के थे तो ये डुमराव छोड़कर कहां पर आ गए, काशी आ गए थे, अपने ननिहाल यानी कि अपने नाना जी के यहाँ। वहां उनके मामा सादिक हुसैन और अली बख्श तथा नाना रहते थे। तो इनके दो मामा थे, सादिक हुसैन और अली बख्श, और साथ में उनके नाना रहते थे जो कि जाने माने शहनाई वादक थे, यानी कि नाना इनके बहुत ही फेमस शहनाई वादक थे। वे लोग बालाजी के मंदिर की डेहड़ी पर शहनाई बजाकर अपनी दिनचर्या का आरंभ करते थे। तो बालाजी का मंदिर था, वहां की ड्योढ़ी यानी कि वहां पर बैठकर शहनाई बजाते थे और इस तरह उनके दिन की शुरुआत होती थी। वे विभिन्न रियासतों के दरबार में भी बजाने का काम, उस समय राजा महाराजा हुआ करते थे पहले, तो उनके दरबारों में भी ये शहनाई वादन का कार्य किया करते थे। तो देखिए क्या क्या उनके ननिहाल में होता था ये चीज।
ननिहाल में चौदह वर्ष की उम्र से ही बिस्मिल्लाह खां ने बालाजी के मंदिर में रियाज करना शुरू कर दिया था। यानी अपने ननिहाल में वो आ गए थे जब वो सात आठ वर्ष के थे, तो उसके बाद जब ये चौदह वर्ष के हुए तो इन्होंने भी बालाजी के मंदिर की ड्योढ़ी पर शहनाई वादन शुरू कर दिया था जब ये चौदह वर्ष के थे। उन्होंने वहां जाने का ऐसा रास्ता चुना जहां उन्हें रसूलन और बतूलन बाई की गीत सुनाई देती, जिससे वे खुशी मिलती थी। तो अब बालाजी की ड्योढ़ी पहुंचने के, यानी बालाजी के इनके घर से और बालाजी के मंदिर तक पहुंचने का जो रास्ता था इन्होंने चुना था, उसके रास्ते में रसूलन बाई और बतूलन बाई का जो है घर पड़ा करता था। वो वहां पे गाना गाया करती थी, उनके गीत गाए और बहुत ही सुरीला गीत गाती थी जो इनको बहुत ही शांति प्रदान करता था और खुशी प्रदान करता था। किसको? बिस्मिल्लाह खां को बहुत ही खुशी और शांति प्रदान किया करता था। अपने साक्षात्कारों में भी इन्होंने स्वीकार किया है कि बचपन में इन लोगों ने इनके संगीत के प्रति प्रेम पैदा करने की भूमिका निभाई। यानी कि रसूलन बाई और बतूलन बाई ने जो है इनके अंदर संगीत का प्रेम पैदा किया। ये उनका इंटरेस्ट, भाई इंटरेस्ट जागने की भी तो एक जरूरत थी, तो इंटरेस्ट इनको उसी से जागा। ये चीज उन्होंने अपने कई इंटरव्यूज में बताई भी है। भले ही वैदिक इतिहास में शहनाई का जिक्र ना मिलता हो, परंतु मंगल कार्यों में इसका प्र-, उपयोग प्रतिष्ठित करता है, अर्थात यह मंगल ध्वनि का समरूपक है। मतलब बहुत पुराने के आप कहीं पर भी पुराण या वैदिक ग्रंथ वगैरह उतार लें, वेद वगैरह में कहीं पे भी शहनाई का प्रयोग नहीं बताया जाता। लेकिन जब कोई मंगल कार्य यानी कि शुभ कार्य होता है, जैसे शादी है, ब्याह है, मुंडन है, सगाई है, आपका जो भी अच्छे संस्कार होते हैं, जनेऊ संस्कार, इन सभी में शहनाई का बहुत ही उ-, उप-, उपयोग बताया जाता था और इसे शुभ माना जाता था। तो इसलिए ये मंगल यानी कि शुभ का संदेश लेकर आती है, ये मानना एकदम सही होगा। बिस्मिल्लाह खां ने 80 वर्ष के हो जाने के बावजूद हमेशा पांचों वक्त वाली नमाज में शहनाई के सच्चे सुर पाने की प्रार्थना में बिताया। मतलब होता है ना कि भाई हमें अगर कोई चीज मिल गई, हम हमने कोई चीज पा ली, तो हमें उस चीज का अहंकार हो जाता, हम ईश्वर को उसके लिए धन्यवाद नहीं देते, उसके लिए हम ये नहीं बोलते कि ये चीज हमारे पास बनी रहे, हम जितनी मेहनत हमने इसको पाने में करी वो अभी भी हम मेहनत करते रहे। लेकिन यहाँ पर बिस्मिल्लाह खां जब 80 वर्ष के हो गए तब भी वो पांचों वक्त की नमाज पढ़ते थे और पांचों वक्त की नमाज में वो ईश्वर से यही प्रार्थना करते थे कि उनकी शहनाई में जो ये सच्चे सुर है ना, वो हमेशा वो बनाए रखे। इस चीज की रिक्वेस्ट वो हमेशा करते थे।
मुहर्रम के दसों दिन बिस्मिल्लाह खां अपने पूरे खानदान के साथ ना तो शहनाई बजाते और ना ही किसी कार्यक्रम में भाग लेते। मुहर्रम के दिन मातम के दिन माने जाते हैं, तो उस दौरान जो है ये ना खुद बजाते थे और ना ही वो किसी मंगल कार्य में, वो और उनका पूरा परिवार ना शहनाई बजाता और ना ही किसी शुभ काम में शामिल होता था। आठवीं तारीख को वे शहनाई बजाते और दाल मंडी के फातमान की आठ किलोमीटर की दूरी तक भीगी आंखों में नोहा बजाकर निकलते हुए सबकी आंखों को भिगो देते। तो आठवां दिन जो होता है उस दिन जुलूस निकलता है, तो जुलूस वाले दिन वो शहनाई बजाते थे और ऐसा सुर निकालते थे कि खुद तो रो ही रहे होते थे, साथ में जो भी उस शहनाई को सुन रहा होता था उसकी आंखें भी नम हो जाती और वो भी रोने लगता था। फुर्सत के समय में वो उस्ताद और अब्बाजान को का, आ, को काम याद कर कर अपनी पसंद की सुलोचना, गीता बाली जैसी अभिनेत्रियों को की देखी फिल्मों को याद करते हैं। अब वो बोलते हैं कि भाई ये तो उनका कार्य था। अब उनका कहने का तात्पर्य ये था कि जब वो फुर्सत के पल होते थे तब वो क्या करते थे, तब वो अपने उस्ताद, अपने अब्बा जान के जो बहुत ही अच्छे कार्य हुआ करते थे, यानी कि शहनाई वादक जो उनको प्रेरणा प्रदान किया करते थे, उनको याद करते थे। और उनकी फेवरेट हीरोइन थी सुलोचना, उसकी फिल्में वो देखा करते थे। वो उनकी फेवरेट हीरोइन सुलोचना, उनकी फिल्में वो बहुत पसंद करते थे देखना। वे अपनी बचपन की घटनाओं को याद करते हैं कि कैसे वे छुपकर नाना की शहनाई बजाते हुए सुनता तथा बाद में उनकी मीठी शहनाई को ढूंढने के लिए एक एक कर शहनाई को फेंकते और कभी मामा की शहनाई पर पत्थर पटक कर दाद देते। बचपन के समय वे फिल्मों के बड़े शौकीन थे। उस समय थर्ड क्लास का टिकट छह पैसे का मिलता था, जिसे पूरा करने के लिए वो दो पैसे मामा, दो पैसे मौसी और दो पैसे नाना से लेते, फिर बाद में घंटों लाइन में लगकर टिकट खरीदते थे। तो अब मतलब वो अपने बचपन के दिन याद करते हैं। तो इनके नाना बहुत अच्छी शहनाई बजाते थे, तो जब शहनाई बजाते रियाज करते थे तो ये छुप के सुना करते थे, और जब नाना शहनाई रख के चले जाते थे, अब वो ढूंढते थे कि वो शहनाई कौन सी शहनाई है जिसमें इतनी मीठी सुर निकल रहे थे। तो वो जितनी शहनाई वहां पे एक शहनाई थी ना, तो कई सारी शहनाई होती थी, तो वो एक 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 शहनाई उठाकर देखा करते थे। अब देखते रहते तो अब ये नहीं है शहनाई वो हटा दी, वो ये नहीं मीठी शहनाई ये भी हटा दी, बजा बजा के देखते थे जिसमें से अच्छे सुर निकले, तो उन्हें कुछ मिलती नहीं थी। फिर वो मामा जी की जो शहनाई थी उसको उसको पटक पटक के दाद दिया करते, वाह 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 वाह, मतलब अपना बजाते और बाद में वाह वाह उससे किया करते थे। फिर वो बताते हैं उनकी जो फेवरेट हीरोइन थी सुलोचना, उसकी फिल्म जो है देखने के लिए थर्ड क्लास का टिकट लेना पड़ता था, और थर्ड क्लास का जो टिकट होता था वो छह पैसे में मिलता था। अब छह पैसे कहाँ से लाए जाएं, तो वो दो पैसे मामा से मांगते, दो मौसी से मांगते और दो नाना जी से मांगते, इस तरह छह पैसे उनके कलेक्ट हो जाते। और फिर खूब लंबी लाइन लगती थी, लाइन में खड़े होकर टिकट बुक करते और फिर कहीं जाकर वो अपनी फेवरेट हीरोइन सुलोचना की मूवीज को वो देख पाते थे।
बाद में वे अपनी पसंदीदा अभिनेत्री सुलोचना की फिल्मों को देखने के लिए बालाजी की मंदिर पर शहनाई बजाकर कमाई करते थे। पहले तो मांग के करते थे, फिर जब उन्हें शहनाई बजाना आ गया तो फिर बालाजी के मंदिर पर शहनाई बजाकर पैसे कमाते और फिर उन फिल्मों को देखते थे। वे सुलोचना की कोई फिल्म न छोड़ते तथा कुलसुम की देसी घी वाली दुकान की कचौड़ी खाना ना भूलते। काशी के संगीत आयोजन में वे अवश्य भाग लेते। यह आयोजन कई वर्ष से संकट मोचन मंदिर में हनुमान जयंती के अवसर पर हो रहा था, जिसे शास्त्रीय और उपशास्त्रीय गायन वादन की सभा होती थी। तो अब ये बताते भाई उनको फिल्म तो देखना अच्छा लगता था सुलोचना के, लेकिन उन्हें कुलसुम मिठाई जो मिठाई वाले थे उसकी कचौड़ियां बड़ी पसंद थी देसी घी की, तो वो भी खाना नहीं भूलते थे। पिक्चर देखते थे और निकल के वो खाते थे, या जब भी उधर जाना होता था तो वहां खाते थे, वो उनको बहुत ही पसंद थी। तो अब उसको याद करते हैं कि भाई अब वो टेस्ट नहीं रह गया जो पहला टेस्ट हुआ करता था। ये चीज़ उन्होंने अपने पार्ट में भी बताई है, जो इंटरव्यूज हैं उनमें वो उस चीज़ का ये उल्लेख करते हैं। इसके साथ ही वो बताते हैं कि संगीत आयोजन हुआ करता था काशी में संकट मोचन के मंदिर में हर हनुमान जयंती पर, तो वो उसमें भी भाग लेते थे। बिस्मिल्लाह खां जब काशी के बाहर भी रहते तब भी वो विश्वनाथ और बालाजी मंदिर की तरफ मुंह करके बैठते और अपनी शहनाई भी उस तरफ घुमा दिया करते थे। गंगा, काशी और शहनाई उनका जीवन थे। बिस्मिल्लाह खां का जो शहनाई वादन है वो बालाजी मंदिर से शुरू हुआ, वहीं से उन्होंने शुरू किया। उनके लिए काशी बहुत महत्वपूर्ण था। तो मान लीजिए वो भाई वो पूरे विश्व में शहनाई वादन जो है प्रस्तुत किया करते थे, तो विश्व के किसी भी कोने में जाते थे तो उनका उनका जो फेसिंग, मान लीजिए पब्लिक यहाँ सामने है तो वो कभी ऐसे नहीं, मान लीजिए काशी इधर है या बालाजी का मंदिर इस साइड में है, तो उनका जो बैठने का तरीका, उनका मुंह जो होता था वो इस तरफ होता था, ना कि ऑडियंस की तरफ होता था। क्यों? क्योंकि वो उनके लिए पूजनीय स्थल थे, क्योंकि उन्होंने इन स्थलों ने उन्हें प्रसिद्धि दिलाई थी, यहाँ से उन्होंने शहनाई वादन सीखा था, इसलिए उनका फेस या शहनाई का जो मुंह था वो हमेशा किस तरफ रहता था, जिस तरफ बालाजी का मंदिर और विश्वनाथ जी का मंदिर यानी कि काशी हुआ करता था। अब क्या है, और का, गंगा, काशी और शहनाई उनका जीवन था। तात्पर्य यानी कि काशी में वो रहे, वहीं उनके जीवन के अहम टाइम बीता, ये सब उनके जीवन के बहुत ही अहम अंग रहे हैं। काशी का स्थान सदा से ही विशिष्ट रहा। यह संस्कृति की पाठशाला है। बिस्मिल्लाह खां के शहनाई की धुनों की दुनिया दीवानी हो जाती थी। सन 2000 के बाद पक्का महल से मलाई बर्फ वालों के जाने से देसी घी और कचौड़ी जलेबी में पहला जैसा स्वाद ना होने के कारण उन्हें इसकी कमी खलती है।
तो उन्होंने बताया कि भाई काशी वाकई संस्कृति स्थल है, हम आज भी अगर जाइए तो वहाँ पे आपको बहुत कुछ देखने और सुनने को मिलेगा। हम अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता से अपने जुड़ाव को महसूस करेंगे। सन 2000 के बाद जब वो दोबारा काशी गए तो उन्होंने पाया कि उनके जो वहाँ के खान पान था उनमें वो टेस्ट नहीं रह गया, जिससे वो अब थोड़ा सा दुखित हो जाते थे। वे नए गायकों और वादकों में घटती आस्था और रियाजों के महत्व के प्रति चिंतित रहते थे। जो अब नए लोग आए, जो इस, इस संगीत के क्षेत्र में या शहनाई के क्षेत्र में आए, उन्होंने देखा कि उनकी उतनी आस्था नहीं है, उतना उनके अंदर दिल की चाहत नहीं है कि वो अपने काम के प्रति इतने डिवोटेड हो सकें, और ना ही वो इतना रियाज करते हैं, जिसके कारण उनके अंदर वो महारत नहीं आ पाती जो उन्हें चाहिए। भाई किसी भी चीज़ में प्रैक्टिस is must, और जब आप अच्छी शहनाई चाहते हो तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जो वो नहीं करते थे। बिस्मिल्लाह खां हमेशा से दो कौमों की एकता और भाईचारे के साथ रहने की प्रेरणा देते रहे। अब देखिए, वो एक खुद क्या थे, मुसलमान थे, बालाजी के मंदिर, विश्वनाथ जी के जब सब जगह बजाया करते थे, तो ये एक कौमी एकता का ही उन्होंने संदेश हमारे सामने प्रस्तुत किया है। नब्बे वर्ष की उम्र में 21 अगस्त 2006 को उन्होंने दुनिया से विदा ली। वे भारत रत्न, अनेकों विश्वविद्यालय के मानद उपाधियों, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार तथा पद्म विभूषण जैसे पुरस्कारों से जा, जाने नहीं जाएंगे, बल्कि अपने अजेय संगीत यात्रा के नायक के रूप में पहचाने जाएंगे। तो 21 अगस्त उन्नीस सौ, सॉरी, 21 अगस्त 2006 को उनकी मृत्यु हो गई। तो उन्हें इतने पुरस्कार मिले, इस वजह से वो नहीं जाने जाएंगे। अगर हम आज शहनाई का नाम लेते हैं तो बिस्मिल्लाह खां नाम याद आते हैं, मतलब उम्दा शहनाई वादक का नाम है बिस्मिल्लाह खां। उनकी जो क्या कहते हैं डिवोशन है, उन्होंने जो संगीत को दिया है, उसके नाम से वो जाने जाएंगे। तो इस पार्ट में हमने बिस्मिल्लाह खां जी के बारे में बहुत कुछ जाना। अब इस पार्ट के प्रश्न, प्रश्न संख्या एक है, अमीरुद्दीन के मामा की दिनचर्या की शुरुआत कैसे होती थी? अमीरुद्दीन मतलब, अब ध्यान रखिएगा, नाम में कंफ्यूज मत होइए, बिस्मिल्लाह खां जी का ही नाम अमीरुद्दीन है। उनके मामा की दिनचर्या का बताना है। अमीरुद्दीन के मामा देश के जाने माने शहनाई वादक थे। उनकी दिनचर्या की शुरुआत बालाजी के मंदिर से होती थी। वे सर्वप्रथम इसी मंदिर की ड्योढ़ी पर आ बैठते और रोज बदल बदल कर मुल्तानी, कल्याण, ललित और कभी भैरव राग सुनाते रहते थे। इसके बाद वे विभिन्न रियासतों के दरबार में शहनाई बजाने जाया करते थे। तो बहुत देश के जाने माने शहनाई वादक थे। तो उनका सबसे पहला जो कार्य होता था वो क्या होता था? बालाजी के मंदिर में की डोरी में बैठकर शहनाई बजाना, जिसमें वो अलग-अलग राग निकाला करते थे और फिर उसके बाद वो अलग-अलग रियासतों में शहनाई बजाने के लिए जाते थे। तो शुरुआत उनके दिन की ऐसी ही होती थी।
प्रश्न संख्या दो है, रीढ़ क्या है, शहनाई के लिए इसकी क्या उपयोगिता है? ये एक तरह की घास होती है, इसी से शहनाई का निर्माण होता है। रीढ़ एक प्रकार की घास है, नरकट से बनाई जाती है। यह बिहार के डुमराव में सोन नदी के किनारे पाई जाती है। रीढ़ अंदर से पोली खोखली होती है, इसी के सहारे शहनाई से में हवा फेंकी जाती है, इसी की मदद से शहनाई बजती है। यदि रीढ़ ना हो तो शहनाई बजना कठिन हो जाता है। तो रीढ़, आप शहनाई देखते हो ना, यहाँ से पतली होती है, बीच से मोटी होती है, और ये कैसी होती है, अंदर से खोखली होती है। तो इसमें हम हवा फूंकते हैं, उसके हिसाब से ही शहनाई, उसमें छिद्र होते हैं और उन्हीं से आवाज शहनाई की निकलती है। तो अगर ये रीढ़ नहीं होगी तो शायद शहनाई का होना भी मुश्किल हो जाए, तो इसी से शहनाई बनती है। प्रश्न संख्या तीन है, बिस्मिल्लाह खां बालाजी मंदिर क्यों जाया करते थे, वे किस रास्ते से मंदिर जाया करते थे? तो वो क्या है, वो रियाज के लिए प्रतिदिन बालाजी मंदिर जाया करते क्योंकि वहीं से उन्होंने शुरू किया था, और वो रतुलन बाई और बतुलन बाई के रास घर के रास्ते से होके जाया करते थे। तो क्या है यहाँ पर, बिस्मिल्लाह खां शहनाई के रियाज के लिए प्रतिदिन नियमित रूप से बालाजी मंदिर जाया करते थे। वे मंदिर तक पहुंचने के लिए रसूलन बाई और बतूलन बाई के घर के पास से जाने वाले रास्ते का प्रयोग करते थे। उन्हें इस रास्ते से जाना अच्छा लगता था। इस रास्ते ना जाने कितने तरह के बोल बनाव, कभी ठुमरी, कभी दादरा, कभी टप्पे आदि सुनते हुए मैं मंदिर पहुंचते थे। तो ये दोनों ही शास्त्रीय संगीत में माहिर लेडीज थी जो बहुत ही अच्छा गायन करती थी, और जब इस रास्ते से जाते थे तो तरह तरह का संगीत उन्हें सुनने को मिलता था, उनका मन प्रसन्न हो जाया करता था। तो इसलिए इस ये रास्ता उनको बहुत ही प्रिय था बालाजी मंदिर जाने का। प्रश्न संख्या चार है, इतिहास में शहनाई का उल्लेख किस तरह मिलता है? यानी कि वैदिक इतिहास, जो हमारे वेदों का जो में जो इतिहास है, उसमें शहनाई किस रूप में, भाई शहनाई का मेन नाम से तो नहीं है, पर मंगल गायन के नाम से जरूर, यानी मंगल जो जितने भी संस्कार होते हैं उनमें शहनाई का उपयोग किया जाता है, ये चीज बताई गई है। तो क्या है, वैदिक इतिहास में शहनाई का कोई उल्लेख नहीं मिलता। संगीत शास्त्रों में इसे सुषिर वाद्य के रूप में गिना जाता है। किसमें? सुषिर वाद्य के रूप में। अरब देश में नरकट या रीढ़ वाले वाद्य यंत्रों को नए कहा जाता है। शहनाई को सुषिर वाद्यों में शाह की उपाधि प्रदान की गई। सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में तानसेन द्वारा रचित बंदिश में शहनाई आदि का उल्लेख मिलता है। मतलब वेदों में हमारे पास नहीं है, लेकिन धीरे धीरे जब हम आगे बढ़ते हैं तो ये शहनाई के नाम से नहीं, सुषिर यंत्र के नाम से जानी जाती है। अरब देशों में नरकट के नाम से जानी गई है।
जिसे नए बोला जाता था, लेकिन तानसेन के समय तक आते आते इसका उल्लेख हमें इतिहास में मिलने लगता है। तो इस तरीके से ये पार्ट हमारा पूरा यहाँ एक्सप्लेनेशन खत्म हुआ, क्वेश्चन आंसर्स खत्म हुए। आपको अच्छी तरीके से बिस्मिल्लाह खान जी के बारे में समझ में आ गया होगा। पार्ट में जितनी जी भी इंपॉर्टेंट चीजें थी मैंने इसमें यहाँ पर आपको समझाई हैं सभी चीज। साथ ही क्वेश्चन आंसर्स के तो कुछ तरीके बताएं कि जहां पे आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि इन चैप्टर के जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो टू मार्क्स के आएंगे, तो आप 25 से 30 वर्ड्स में जितना भी आप लिख सकते हो वो सारी चीज़ें मैंने मैक्सिमम आपको यहाँ पर बताने की कोशिश करी है। तो अच्छे से अपने एग्जाम्स और टेस्ट करिएगा। तो ये जो one shot revision है ना हमारे, ये सिर्फ हिंदी में ही नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स के लिए one shot revision आ रहे हैं। तो अब इन वन शॉट को हम देखेंगे कैसे, उसके लिए आपको सिंपल क्रोम पे जाना है, Magnet Brains टाइप करेंगे, आप ऐप के थ्रू भी एंटर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप जैसे ही आएंगे Magnet Brains पे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर नीचे की साइड में cbsE English medium लिखा होगा। जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, देखिए one shot revision. आप इस one shot revision को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें one shot revision अवेलेबल है। आप देख रहे हो seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. तो अब आपको अपनी क्लास देखनी है, आपकी क्लास क्या है, 10th। यहाँ पे वॉच now लिखा है ना, बस आपको ये वॉच now click करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने क्लास 10th के one shot revision की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। देखेंगे आप इसमें ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, physics, chemistry, bio, maths, information technology, history, civics, geography, economics, English, English, Hindi, Sanskrit, Sanskrit. तो देखिए सभी कुछ दिया है। तो आप कोई भी वीडियो दे सकते हैं। मान लीजिए आप सपोज आपको हिंदी में ही देखना है, तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पे Hindi full chapter one shot revision आप यहाँ पे क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, बुक वाइज आपकी बुक्स है ना कई सारी, तो आपकी बुक्स आ जाएंगी। फिर बुक के बाद ही आपका क्या हो जाएगा, उसमें आगे आप उसको क्लिक करोगे तो आपके चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो भी बुक पढ़नी है, जो भी चैप्टर देखने हैं, उसे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको करना क्या, आपको सिर्फ अपना ये वीडियो देखना है, रिवीजन कंप्लीट करना है, क्योंकि भाई एग्जाम आने वाले हैं, टेस्ट होने वाले हैं, तो रिवीजन हो जाएगा हमारा। रिवीजन जैसे ही कंप्लीट आपका हो जाता है तो आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि कहीं पर भी आपका टेस्ट या एग्जाम हो आप इसे फटाफट दे सकते हैं। हमारा चैनल बहुत कोशिश करता है कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा ना हो, इसीलिए हमारे चैनल पे आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। इसके लिए हम आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लेते हैं। साथ ही यहाँ जितना भी कंटेंट है ये टोटली अरेंज्ड है, यानी कि आप देखेंगे class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise हर एक चीज़ टोटली अरेंज है कि एक टॉपिक पढ़ने के बाद दूसरा आपको इधर उधर खोजना नहीं पड़ता। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.